Kullu जिला में पंचायत चुनावों के लिए उम्मीदवार घर द्वार जाकर वोट की अपील कर रहे हैं। जिला परिषद वार्ड लरांकेलों की भाजपा समर्थित उम्मीदवार रेशमा ठाकुर ने खराहल घाटी में तूफानी प्रचार किया। रेशमा ठाकुर ने कार्यकर्ताओं के साथ गांव-गांव जाकर जनता से वोट मांगे। खराहल घाटी में रेशमा ठाकुर को लोगों का भरपूर सहयोग मिल रहा है। Kullu जिला परिषद वार्ड लरांकेलों की भाजपा समर्थित उम्मीदवार रेशमा ठाकुर ने खराहल घाटी में तूफानी प्रचार किया। इस दौरान लोगों ने रेशमा ठाकुर को अपनी समस्याओं से अवगत करवाया। लोगों का कहना है कि खराहल घाटी में सड़क तंग है, जिस वजह से यहां घंटों जाम लगा रहता है। वहीं रेशमा ठाकुर ने सभी को समस्याओं के समाधान का आश्वासन दिया। खराहल घाटी में रेशमा ठाकुर को लोगों का भरपूर सहयोग मिल रहा है। भाजपा समर्थित जिला परिषद लरांकेलो वार्ड की प्रत्याशी रेशमा ठाकुर ने कहा कि पिछले 10 दिनों में 18 पंचायतों के गांव-गांव में घर-घर जाकर वे लोगों से उनके पक्ष में वोट की अपील कर चुकी हैं। उन्होंने कहा कि इस क्षेत्र में सड़क, स्वास्थ्य, बिजली और पेयजल की काफी दिक्कतें हैं। उन्होंने कहा कि अगर वे चुनाव जीतती है तो लोगों की सभी समस्याओं का समाधान किया जाएगा। उन्होंने कहा कि खराहल घाटी की नौ पंचायतों में सड़क को चौड़ा किया जाएगा और इसके अलावा युवाओं को रोजगार के अवसर प्रदान किए जाएंगे।
और मैं अठारह पंचायत में अपने कार्यकर्ताओं के साथ हर पंचायत में जा रही हूँ और मैं लोगों की समस्या अपनी डायरी में नोट कर रही हूँ और मैं उनकी समस्या का सभी को अपनी डायरी पर लिख रही हूँ कि ये ज़्यादातर रोड की समस्या है, पानी की समस्या है, हेल्थ की समस्या है, महिला मंडल की है, युवा मंडल की है। मतलब आप अपनी समस्या हर पंचायत में मैंने सुनी और नोट की। मैं भाजपा प्रत्याशी हूँ। मैं अपनी सरकार से और अपनी जिला, अगर मुझे ये जिताते हैं भारी बहुमत से तो मैं जीत के जाती हूँ। तो मैं जिला परिषद में सबसे पहले इन अठारह पंचायतों की समस्या अपने जिला परिषद में रखूँगी और मैं अपनी सरकार से, श्रीमान गोविंद ठाकुर से और हिमाचल सरकार से इन समस्या के बारे में बात करूँगी और अठारह पंचायत की जो समस्या मेरे पास मैंने जो नोट की है, इनको मैं इनका हल ज़रूर गोविंद ठाकुर से और अपनी सरकार से ज़रूर हल निकालूँगी। और जो विस्तार मेरे जो जो कार्यकर्ता मेरे साथ चले हैं, मैं इनके भी धन्यवाद करती हूँ। हर पंचायतों में और हर पब्लिकों से यही समस्या मिली, महिला मंडलों से, युवा मंडलों से, कि भाई ज़्यादातर जो है हमारा रोड को खुला किया जाए और जो हमारे ट्रैफिक वगैरह लगती है, इसकी समस्या हल हो जाए। मैं इसका पूरा प्रयास करूँगी।
सिटी चैनल के लिए कुल्लू से Dalip Thakur की रिपोर्ट।